नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. Devbhoomi Uttarakhand की पहचान है उसके बेहद खूबसूरत और रमणीक पर्यटन स्थल। इसके कण कण में देवों का वास है, इसीलिए इसे Devbhoomi कहते हैं। यहाँ की नदियों और झरनों से लेकर धार्मिक स्थलों तक का अपने आप में एक महत्व, रहस्य और इतिहास है जो उन्हें बेहद खास बनाता है। ऐसा ही एक झरना है चमोली जिले के Badrinath में, जो पापी लोगों के छूने भर से ही गिरना बंद कर देता है। जी हाँ, आपको सुनने में ये शायद अकल्पनीय लगे, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। Badrinath से आठ किलोमीटर और भारत के बिल्कुल आखिरी गांव माणा से पांच किलोमीटर दूर समुद्र तल से तेरह हजार पांच सौ फीट की ऊंचाई पर मौजूद इस अद्भुत झरने को वसुधारा के नाम से जाना जाता है। इसका उल्लेख शास्त्रों में भी मिलता है। यह झरना जितना पवित्र माना जाता है उतना ही यह रहस्यमयी भी है। यह झरना करीब चार सौ फीट ऊंचाई से गिरता है और इसकी पावन जलधारा बिल्कुल सफेद मोतियों जैसी नजर आती है, जो बेहद ही खूबसूरत भी लगती है। यहाँ आकर लोगों को ऐसा लगता है कि जैसे मानो वो स्वर्ग में आ गए हों। इस झरने की खास बात यह है कि इसके नीचे जाने वाले हर शख्स के ऊपर इसका पानी नहीं गिरता, बल्कि मान्यता कहती है कि इसके पानी की बूंदें पापी लोगों के शरीर पर नहीं गिरती। धर्म ग्रंथों के मुताबिक यहाँ पांच पांडवों में से एक सहदेव ने अपने प्राण त्यागे थे। इसके बारे में मान्यता है कि अगर इस जलप्रपात के पानी की बूंद किसी व्यक्ति के ऊपर गिर जाए तो समझ जाना चाहिए कि वो एक पुण्यात्मा है। इसके इस चमत्कार की वजह से ही देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी श्रद्धालु यहाँ आकर इस अद्भुत और चमत्कारी झरने के नीचे एक बार जरूर खड़े होते हैं। कहा जाता है कि इस झरने का पानी कई जड़ी बूटियों वाले पौधों का स्पर्श करते हुए गिरता है, इसलिए इसमें अलग-अलग जीवनदायिनी जड़ी बूटियों के तत्व शामिल होते हैं और इसका पानी जिस किसी भी इंसान पे गिर जाए उसकी काया हमेशा के लिए निरोग हो जाती है। मान्यता है कि यहाँ अष्टवसु यानी कि अयज, ध्रुव, सोम, धर, अनिल, अनल, प्रत्यूष और प्रभास ने कठोर तप किया था, इसलिए इस जलप्रपात का नाम वसुधारा पड़ा। ये जलप्रपात इतना ऊंचा है कि पर्वत के मूल से शिखर तक एक नजर में इसे देखा भी नहीं जा सकता। यहाँ पहुंचने के लिए श्रद्धालुओं और पर्यटकों के लिए माणा गांव से घोड़ा, खच्चर और डंडी और या कंडी जैसी सुविधाएं भी मिलती हैं। भारत चीन सीमा से लगे इस क्षेत्र के किसी गांव में जब भी देवरा यात्रा यानी कि भक्तों को भगवान के दर्शन कराने की यात्रा आयोजित होती है तो देवी देवता और यात्रा में शामिल लोग पवित्र स्नान के लिए वसुधारा जरूर पहुंचते हैं। मान्यता है कि राजपाट से विरक्त होकर पांडव जब द्रौपदी के साथ इसी रास्ते से होते हुए स्वर्ग गए थे और यहीं पर Swargrohini भी मौजूद है। वसुधारा में ही सहदेव ने अपने प्राण और अर्जुन ने अपना धनुष गांडीव त्याग दिया था। वसुधारा के लिए फुट ट्रैक माणा गांव से शुरू होता है। सरस्वती मंदिर से गुजरने के बाद पांच किलोमीटर लंबा ये ट्रैक और ज्यादा कठिन हो जाता है, मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर जमीन बहुत ही कठोर है और पथरीली भी है। इसलिए माणा से वसुधारा तक की ट्रैकिंग में दो घंटे तक लग जाते हैं और इस बीच रास्ते में भोजन या पानी की सुविधा आपको कहीं नहीं मिलती है। तो आपको Uttarakhand के अद्भुत वाटरफॉल वसुधारा के रहस्य से रूबरू कराने वाली हमारी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। किसी नई वीडियो के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।